आउजू बिल्लाहिमिने शेट वानित वाजीम बिस्मिल्लाहित वाक्मानित रहीम असलाम लेकूं दोस्तों मैं हूँ मौसिन दजा और आप लोग देख रहे हैं 24 आर 7 टीचर्स ऑनलाइन दोस्तों हम एक नया कोर्स शुरू करने चाहा रहे हैं जिसका नाम है बिजनिस फाइ बिजनिस फाइनेंस के basic concepts के बारे मैं सिखाऊंगा बलके उन से related जो आपके numerical examples हैं वो भी सिखाऊंगा उसके साथ ही आपके जितने भी numerical formulas हैं वो भी सिखाऊंगा उसके साथ ही मैं आपको ये भी सिखाऊंगा के आपने उन numerical questions को कैसे solve करना है उसके साथ ही दोस्तो हम अपने हर lecture के अंदर जो भी concept business finance से related पढ़ेंगे उनके ना फिरफ मैं आप लोगों को concepts तूँँगा बलके उन से related जो भी numerical question होंगे उसकी हम एक example भी किया करेंगे उसके साथ ही आखिर में मैं आपको exercises भी दिया करूंगा जिससे आपको ना फिरफ उन concepts को समझने में मदद मिलेगी बलके उनको कैसे calculate करना है ये भी सीखने का मौका मिलेगा दोस्तो आज उसी हवाले से हमारी पहली class है और आज की class में हम लोग बात करेंगे introduction to business finance की दोस्तो हमने ये नया subject business finance शुरू किया है तो हमें सबसे पहले पता ये होना चाहिए कि business finance basically होता क्या है business finance is a combination of two words business and finance दोस्तो हम सबसे पहले देखते हैं कि business क्या होता है every human activity which is engaged in for the sake of earning profit may be called business के हर वो activity जो मुनाफ़ा कमाने के लिए की जाए वो business कहलाती है उसके बाद हम बात करते हैं कि finance क्या होता है the management of large amount of money especially by government or a large company is known as finance कि जब हम बहुत सारी रकम को manage करते हैं किसी भी company के लिए किसी भी government के लिए तो उसको हम finance कहते हैं तो दोस्तो हम कह सकते हैं कि business finance is the art and science of managing your company's money and include activities such as borrowing, investing, leading, budgeting and forecasting business finance एक ऐसा fund है जिसके जरिये हम अपनी company की money को manage करते हैं इसके अंदर हमारे पास borrowing आ जाता है इसके अंदर हमारे पास investing आ जाता है इसके अंदर हमारे पास lending आ जाता है इसके अंदर हमारे पास budgeting आ जाता है इसके अंदर हमारे पास forecasting आ जाता है तो हम कह सकते हैं कि business finance हमारा एक ऐसा subject है जिसको पढ़ने के बाद हम इस काबिल हो जाएंगे कि हम किसी भी company के जो resources हैं जो specially financial resources हैं उनको कैसे manage करना है with respect to के हमने कहां से वो resources borrow करने हैं हमने वो resources कहां पे invest करने हैं हमने उन सारे resources की budgeting कैसे करनी हैं हमने उनको forecast कैसे करना है after completing this course you will be able to manage all these things आप इसका बिल हो जाएंगे के आप इन सारी चीज़ें को manage कर सकें दोस्तों हम ये भी देख लेते हैं के हम ये course business finance क्यों पढ़ रहे हैं this course will help us ये course हमें help करेगा to find out the answer of the following question के हम इन questions के जवाबात तलाश कर सकें how to start a new business के हम एक नया business कैसे शुरू कर सकते हैं where from we get the capital to start that business हम कहां कहां से इस business के लिए capital raise कर सकते हैं funds इकठे कर सकते हैं what are the different options available for investment जब हमारे पाफ funds इकठे हो गए तो हम उन funds को कहां कहां पे invest कर सकते हैं जहां से हमें मुनाफ़ा हो how to evaluate different available options हमारे पास जो different options available हैं उनको हम कैसे evaluate कर सकते हैं कि हमें पता चल सके कि कौन सी option ऐसी है जहां पे अगर हम invest करेंगे तो हमें ज्यादा से ज्यादा मुनाफ़ा होगा how to forecast the future cash flow और हम अपने future cash flow को कैसे forecast कर सकते हैं हम business finance इसलिए पढ़ रहे हैं ताके हम इन सारे सवालों के जवाबात तलाश कर सकें दोस्तो इस business finance course को मैंने चार हिसों के अंदर तक्सीम किया है the first portion is related to the introduction of the business finance पहला जो हमारा portion है वो हमारा introduction to business finance के हवाले से है और आज उस series का हमारा पहला lecture है जिसके अंदर हम introduction की ही बात कर रहे हैं और हम ये देख रहे हैं के हम business finance को पढ़ते क्यूं है उसके साथ ही इसी portion के अंदर हम ये भी देखेंगे के what is the objective of business finance के हमारे business finance के objective क्या है objective of financial management हमारे financial management के क्या objective है उसके साथ ही analysis of financial statement हम इसी portion के अंदर हमारी जो financial statements हैं उनको भी analyze करेंगे उसके बाद the second part इस course का उसके अंदर हम time value of money की बात करेंगे उसके अंदर हम लोग present value की बात करेंगे उसके अंदर हम future value की बात करेंगे उसके अंदर हम annuitives की बात करेंगे उसके अंदर हम perpetuities की बात करेंगे दोस्तो हम ना फिरफ इन concepts को सीखेंगे बलके इनको हम कैसे calculate करते हैं, कैसे हम present value calculate करते हैं, कैसे हम future value calculate करते हैं, कैसे हम annuitives को calculate करते हैं, कैसे हम perpetuities को calculate करते हैं और इन annuitives और perpetuities के दर्मियान फर्क क्या होता है ये हम अपने इस course के second part के अंदर पढ़ेंगे दोस्तों हमारा जो तीसरा पार्ट है इस कोर्स का उसके अंदर हम लोग अपनी इन्वेस्ट्मेंट के बारे में पढ़ेंगे कि हमने फन्ड रेजकर लिए, सब्से इकठे कर लिए, अब हमने उनको इन्वेस्ट कहा करना है आया कि हमने उनसे bonds खरीद करने हैं, आया हमने उनसे stock या share खरीद करने हैं, फिर हम लोग उन bonds की valuation के बारे में पढ़ेंगे और साथ ही हम stock valuation या share valuation की बात करेंगे अपने तीसरे part के अंदर इस course के. दोस्तों आखरी जो हमारा part होगा इस course का, वो capital budgeting and working capital management के हवाले से होगा. दोस्तों इसके अंदर हम risk and return की बात करेंगे, उसके अंदर हम IRR की बात करेंगे, उसके अंदर हम net present value की बात करेंगे, उसके अंदर हम लोग short term borrowing की बात करेंगे, इसके साथ ही हम लोग long term borrowing की बात करेंगे और इसके साथ ही हम इन तीनों parts के साथ अपना ये course complete करेंगे. दोस्तों मुझे उमीद है कि आपको ये course पसंद आएगा और आप इस course से काफी कुछ business finance के हवाले से सीखेंगे. दोस्तों आज उसी series का हमारा पहला lecture है जिसके अंदर हमने ये सीखा है कि business finance basically होता क्या है और हम इसको क्यों study करते हैं. दोस्तों मुझे उमीद है कि आप इस course से काफी कुछ सिखेंगे. दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगें तो आप उने like कीजिए, अपने दोस्तों के साथ share कीजिए और comments की सुरत में अपना feedback दीजिए और मेरा channel 24R7 Teachers Online subscribe कीजिए. दोस्तों मिलते हैं अगली business finance की class में उफवकत तक के लिए मौफिन भाई को इजावत दीजिए. Thank you very much दोस्तों. Allah Hafiz.